So hello guys, basically इस वीडियो में आज बात करने वाला हूँ मैं insert वर्सेस upsert के बारे में। सो, अगर मैं insert की बात करूँ, जैसे मैंने यहाँ पे सिंपल वर्ड में लिख रखा है, इसकी जो डेफिनेशन होती है, insert in database management, insert is SQL operations that adds new data records rows into a table. So insert का यूज़ तब किया जाता है जब आपको न्यू डेटा रिकॉर्ड्स को टेबल में insert करना होता है, तब हम insert का यूज़ करते हैं। अगर मैं upsert की बात करूं तो जैसे मैंने यहाँ पे सिंपल वर्ड में लिख रखा है, upsert also known as merge in some database systems is a combination of update and insert operation. It update existing records if they exist, insert new ones if they don't. So upsert operation update command और insert command जो होता है उसका कॉम्बिनेशन होता है और ये एग्जिस्टिंग रिकॉर्ड्स को update करता है अगर वो एग्जिस्ट करते हैं, अदरवाइज न्यू रिकॉर्ड्स को insert करता है। तो सिंपल ये था इसका डेफिनेशन इन दोनों का। अगर मैं इनकी एग्जांपल आपकी बताऊं तो कैसे इसका एग्जांपल होता है दोनों का, तो इससे आपका ज़्यादा जो है कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। So insert, imagine you are adding new items to your shopping cart on an online store. When you click the add to cart button, the system perform an insert operation. It simply adds the item to your cart without checking if it is already there. So अगर मैं insert का एग्जांपल बताऊं कि इमेजिन करो आपके पास न्यू आइटम आपको शॉपिंग कार्ट में ऐड कर रहे हो किसी ऑनलाइन स्टोर पर, जैसे कि फ्लिपकार्ट, अमेजोन। तो उसमें आपने देखा होगा ये ऐड टू कार्ट होता है जिसमें हम क्या करते हैं, किसी भी आइटम्स को ऐड करते हैं। तो जब हम उस पर क्लिक करते हैं, वो पर्टिकुलर आइटम क्या होता है, वो जो सिस्टम होता है insert ऑपरेशन परफॉर्म करता है और वो बिना चेक किए insert कर देता है कि वो पर्टिकुलर जो आइटम है वो कार्ट में एग्जिस्ट करता है या नहीं करता है। तो वो ऐसा कुछ चेक नहीं करेगा और जस्ट क्या करेगा, उसको insert कर देगा। ये सिंपल था insert का। अगर मैं upsert की बात करूं, consider managing your wish list on same online store. You might want to add new item to your wish list, but if an item is already there, you might want to update its details like its priority or quantity. This is where upsert operation comes in. So मान लो सेम ऑनलाइन स्टोर पर आपकी कुछ विश लिस्ट है जिसे आप मैनेज कर रहे हो, तो आप न्यू आइटम को विश लिस्ट में ऐड करना चाहते हो, लेकिन अगर वो आइटम ऑलरेडी वहाँ पे एग्जिस्ट होता है तो शायद आप उसकी डिटेल्स चेंज करना चाहते हो, जैसे कि उसकी प्रायोरिटी या क्वांटिटी। तो ये वो सिनेरियो होता है जहाँ पर हम upsert ऑपरेशन को परफॉर्म करते हैं। तो मैं आ जाता हूँ pgadmin पे अपने, तो इसमें मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा कैसे इसका हम क्वेरी वगैरह लिखते हैं और कैसे इसका यूज़ करते हैं। सो फर्स्टली मैं आपको एक बारी टेबल दिखा देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे मेरे पास एक table select star from asterisk, select asterisk from, and यहाँ पे मैं लिख देता हूँ शॉपिंग cart. तो ये मैंने ऑलरेडी एक टेबल क्रिएट कर रखा है, जस्ट मैं आपको सेलेक्ट कमांड यूज़ की हेल्प से यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ कैसे हम information को रिट्रीव करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो अभी कोई भी ऑपरेशन मीन्स कोई भी वैल्यू यहाँ पे insert नहीं है। तो अभी मैं insert ऑपरेशन यहाँ पे परफॉर्म करता हूँ। यहाँ पे लिखूंगा insert इनटू और इस पर्टिकुलर टेबल को यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ। मैंने यहाँ कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर दिया। इसके बाद इसके लिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जो भी कॉलम्स हैं इसमें, आइटम आईडी, चाहे तो आइटम आईडी नहीं करते हम, जस्ट यहाँ पे क्या करेंगे हम item name comma price comma quantity. यहाँ पे मैंने तीन कॉलम दे दिया। वैल्यूज, वैल्यूज में हम क्या करते हैं आइटम नेम दे देते हैं smartphone. Okay, again price में दे देता हूँ ट्वेंटी थाउजेंड, क्वांटिटी में दे देता हूँ टू। अब इसको मैं एग्जीक्यूट करता हूँ तो यहाँ पे देखो क्वेरी रिटर्न सक्सेसफुली। तो अभी जो मैंने यहाँ पे वैल्यू insert करी है इस पर्टिकुलर टेबल में वो insert हो गई है। यहाँ पे देखो आइटम आईडी वन आ रहा है, स्मार्टफोन आ रहा है, प्राइस आ रहा है ट्वेंटी थाउजेंड एंड क्वांटिटी क्या आ रही है टू आ रही है। तो इस तरीके से आप insert ऑपरेशन का परफॉर्म कर सकते हो। ये कुछ भी चेक नहीं करेगा कि ये एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है, ना तो इसको update करेगा, जस्ट क्या करेगा insert कर देगा डायरेक्ट, कोई भी इसमें ऑपरेशन अदर परफॉर्म नहीं होंगी। अगर मैं upsert की बात करूं तो कैसे हम इसका यूज़ करते हैं, यहाँ पे मैं लिखूंगा insert इनटू विश लिस्ट, इसके बाद जो भी इसमें कॉलम नेम है item ID comma item name comma priority क्या है उसकी, प्रायोरिटी जो भी है वो मैंने यहाँ पे कॉलम लिख दिया। वैल्यूज़, अब वैल्यूज़ आपको जो भी ऐड करना है, लेट से मैंने यहाँ पे आइटम आईडी क्या दे दिया वन जीरो वन, यहाँ पे मैंने दे दिया smartphone. Okay, now priority मैंने दे दिया यहाँ पे हाई। ओके, अब मैं न्यू लाइन पे आ जाता हूँ, यहाँ पे मैं लिखूंगा ऑन कॉन्फ्लिक्ट, किस पे कॉन्फ्लिक्ट अगर होता है आइटम आईडी पे, डन। इसके बाद यहाँ पे लिखूंगा do update set priority प्रायोरिटी मैंने यहाँ पे लिख दिया equal to excluded dot priority. ये सारी चीज़ें मैंने upsert के लिए मैंने लिखी है। अभी मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ तो देखते हैं रिजल्ट सेट में क्या आता है। तो यहाँ पे मैंने इसको एग्जीक्यूट करा तो देख सकते हो insert और upsert में कितना डिफरेंस है जब भी आप कोड राइट करते हो। तो यहाँ पे मैं विश लिस्ट के लिए जो है information रिट्रीव कर रहा हूँ बाय यूजिंग सेलेक्ट कमांड। तो यहाँ पे देख सकते हो जो हमारा यहाँ पे मैंने insert किया था 101 स्मार्टफोन एंड हाई, तो यहाँ पे वो वैल्यू insert हो चुकी है। लेट से मैं अगर इसको दोबारा से परफॉर्म करता हूँ इस पर्टिकुलर क्वेरी को, तो यहाँ पे देखो यहाँ पे क्वेरी रिटर्न सक्सेसफुली, बट अगर आप यहाँ पे चेक करोगे तो इसमें कुछ भी हुआ ही नहीं है, मीन्स insert नहीं हुआ है क्योंकि ये ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, लेट से मैं यहाँ पे इसकी प्रायोरिटी जो है चेंज कर देता हूँ। मैंने आपको क्या बताया था कि अगर एग्जिस्ट करेगा तो वो क्या होगा, दोबारा से उस कार्ट में ऐड नहीं करेगा उस पर्टिकुलर, अगर किसी भी आप शॉपिंग मीन्स ऑनलाइन स्टोर पे आप शॉपिंग कर रहे हो और उस पर्टिकुलर आइटम्स को ऐड कर रहे हो कार्ट में, फिर उसको क्या करेगा, सेम जो है आइटम को वो ऐड नहीं करेगा, जो आइटम आईडी सेम होगी, जैसे मैंने यहाँ, यहाँ पे लिख रखा है ऑन कॉन्फ्लिक्ट आइटम आईडी, अगर सेम आइटम आईडी होगी तो नहीं वो करेगा। लेट से मैंने यहाँ पे अब क्या करा, update आप कर सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पे अभी लो कर दिया, अभी दोबारा से अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ तो लेट्स सी, यहाँ पे मैंने update करके जो हाई था प्रायोरिटी उसको लो कर दिया। अभी यहाँ पे देखो प्रायोरिटी क्या हो गई, हाई हो गई, सॉरी लो हो गई। तो इस तरीके से आप update कर सकते हो जो भी आपके आइटम है उसकी क्वांटिटी वगैरह, उसकी जो, अ, प्रायोरिटी क्या है, लो है, हाई है, मीडियम है, वो सारी चीज़ें आप upsert में कर सकते हो, बट ऐसा आप insert में नहीं कर सकते। लेट से मैं अगर इसमें दोबारा से इसको insert करूँ, यहाँ पे देख सकते हैं दोबारा से मैंने इस पर्टिकुलर क्वेरी को चलाई insert वाली, और यहाँ पे चेक करते हैं तो देखो यहाँ पे एक आइटम आईडी सेकंड ऐड हो गई, स्मार्टफोन आ गया, प्राइस वही था, सेम क्वांटिटी। तो देख लो इसमें चेक नहीं कर रहे हो बेसिकली कि जो आइटम आईडी है वो सेम है कि नहीं है, वो एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है। डायरेक्टली क्या कर रहा है, न्यू वैल्यू को इंटर कर दे रहा है, सॉरी insert कर दे रहा है। तो इस तरीके से हमने देख लिया क्या डिफरेंस होता है insert और upsert में। तो अगर आपको कोई भी डाउट आता है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। आज के लिए एंड करते हैं।